नमस्कार दोस्तों मैं संजीव शर्मा डिजायर उसे आज हम बात करेंगे हिमाचर परदेश की पिछले दो दुनों से जिस तरीके का वहाँ पर एक महासंग्राम चल ला है इतनी ठंटी जगे में राजनेती कितनी गर्माई हुई है आज उसके बारे में बात करेंगे कल जो ख दूब जाने के बात भी नहीं कहुंचे और उन छे लोगों को एक तरीके से निसकासित कर दिया गया है और अब सुकुल सरकार यानि सुकुल सरकार है वह बिल्कुल सेफ है और उन्हें किसी किसम का कोई खत्रा अभी नजब नहीं आ रहा जिस तरीके से छे विधायकों ने राज्यसभा के एक मेंबर जो बीजेपी से खड़े हुए थे उनके पक्स में बूल दिया था उसके बाद कही ना कहीं सरकार के अंदर खल्चर मचीवी थी और उन लोगों को किस तरीके से वहां से हलिकॉप्टर के जरिए हरियाना में स्टेकर आया गया था उन सारी चीतों तो कहीं ना कहीं यह राज़ीती के अंदर अब बहुत जरूर ही हो गया है कि जो भी चीफ मिनिस्टर हो वो अपनी सरकार की शांप को कांटिंग जरूर करें कि कितने विधायक उसके साथ हैं कितने नहीं है आने वाले समय में ऐसा भी हो सकता है कि सभी विधायकों को एक ही है ताकि शांट उनकी कांटिंग हो सके और जिस तरीके से जो सर्वेयल गए हुए थे वहाँ पे जो पर्विक्षक गए हुए थे कॉम्वेश के उसमें भूपेश भगेर्टीलों ने हल विधायक से बात करी और उनकी समस्याओं को जाना है और अब उन्होंने एक कमेटी भ देजे जाएंगे तो जो दिट्री सेलेक्ट करेंगी वही तीन मेंबर उस कमेटी के अंदर होंगे तो आपस में जो एक समन में है वह बहुत अच्छे तरीके से बन सकता है लेकिन इन सारी जीतों को देखते हुए हिमाचल की सरकार अभी सेफ है और आने वाले समय में कुछ तक शेफ है जब तक वह जो छे विधायर जिनको निश्काशित किया गया है वो कोई कोल की रेमेडी नहीं देते हैं या उनको को से को रिलीट नहीं मिलता है तब तक हिमाचल की जो कॉंग्रेस की सरकार है वो अभी बरकराद है और जैसा की के शिवकुमार ने कहा कि अभी जो शुकू सरकार है और जो चीफ मिनिस्त्र है वो बने रहेंगे और पांट साल तक है सरकार अच्छे तरीके से चलेगी यह एक नया मूड आया है जो पिछले दो दिनों के अंदर जिस तरीके करी वहां पर हल्चल थी उस हल्चल पर कही नहीं अब गराम लगा है लोग सब सीटों को जिताता है तो आम इसके बख्ष में वो बेज जाएंगे मैंने कोई स्तीफानी दिया है मैं एक योद्धा हूं आम परिवार से निकला वाज योद्धा लडाई में संघर्ष करता है और जीत संघर्ष की होती है तो यह बात मैं आज स्वस्तोर से करना चाहता हूं जो यह प्रोपोगंडा कर रहे हैं कि यह जो बजट है बजट सेशन में जो बढ़ायकों को बर्गलाने की बात कर रहे हैं वो इस बात का ध्यान रखे हम बजट में अपनी मिजौर्टी को साबीत करेंगे और जब हमारी मिजौर्टी साबीत होगी निश्चीत रोपर भारत जनता पाटी ये जानती है कि जो बधायक थे वो उसमें से कुछ बधायक हमारे संपर्क में है क्या जो बधायक हमारे संपर्क में बधायक हमारे संपर्क में है